नमस्कार दोस्तों, कागज, टाइल्स, पेन, पेन की स्याही और ये मेरे हाथ सभी पदार्थों से मिलकर बने और पदार्थ बहुत ही छोटे कणों से मिलकर बना है। इन कणों को परमाणु कहा जाता है और एक परमाणु तीन प्रकार के कणों से मिलकर बना होता है, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। प्रोटॉन और न्यूट्रॉन परमाणु के सेंटर में होते हैं, जिसे नाभिक कहा जाता है, और नाभिक के चारों ओर चक्कर लगाते हैं इलेक्ट्रॉन। भिन्न भिन्न पदार्थों में भिन्न भिन्न प्रकार के परमाणु होते हैं और इन परमाणुओं के गुण भी भिन्न होते हैं। इसका कारण यह है कि अलग-अलग पदार्थों के परमाणुओं में इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या में अंतर होता है। इलेक्ट्रॉन की संख्या में परिवर्तन किया जा सकता है। किसी भी परमाणु में इलेक्ट्रॉन की संख्या को बढ़ाया जा सकता है, उस परमाणु से इलेक्ट्रॉन की संख्या को कम किया जा सकता है, परंतु प्रोटॉन की संख्या में कोई परिवर्तन नहीं किया जा सकता। किसी भी परमाणु के लिए प्रोटॉन की संख्या निश्चित होती है। किन्हीं भी दो परमाणुओं में प्रोटॉन की संख्या कभी भी बराबर नहीं होती और न्यूट्रॉन की संख्या दो परमाणुओं में बराबर भी हो सकती है और नहीं भी हो सकती है। इसी कारण प्रोटॉन को इस परमाणु का नंबर कहा जाता है। मतलब किसी भी परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की संख्या निश्चित होती है और इसी संख्या को उस परमाणु का एटॉमिक नंबर मतलब परमाणु क्रमांक कहा जाता है। समझेंगे अब हम समझेंगे समस्थानिक क्या होते हैं। तो समस्थानिक के नाम से हमें बहुत कुछ पता चलता है। सम का मतलब है समान और स्थानिक का मतलब है स्थान, मतलब आवर्त सारणी में समस्थानिक का स्थान समान होता है। तो इन तत्वों का आवर्त सारणी में समान स्थान क्यों होता है? जैसे हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक हैं, प्रोटियम, ड्यूटीरियम, ट्राइटियम। प्रोटियम का यह प्रतीक है, नीचे वाली संख्या परमाणु क्रमांक होती है और परमाणु क्रमांक प्रोटॉन की संख्या को कहा जाता है। तो इस हाइड्रोजन में एक प्रोटॉन है, इसमें एक प्रोटॉन है, इसमें एक प्रोटॉन है, क्योंकि इनका परमाणु क्रमांक समान है।
एक उदासीन परमाणु में ऐसा परमाणु जिस पर कोई आवेश नहीं होता उसे उदासीन परमाणु कहा जाता है। और यहाँ पर ये तीनों उदासीन परमाणु हैं और उदासीन परमाणु में प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की संख्या समान होती है। तो इसमें एक इलेक्ट्रॉन होता है, इसमें भी एक इलेक्ट्रॉन होता है, इसमें भी एक इलेक्ट्रॉन होता है। ऊपर वाली संख्या इसे द्रव्यमान संख्या कहा जाता है, आप इसे परमाणु भार भी बोल सकते हो। और किसी भी तत्व का परमाणु भार एटॉमिक मास उस तत्व में उपस्थित प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्याओं के योग के बराबर होता है। इस हाइड्रोजन में एक प्रोटॉन है और इसका परमाणु भार एक है और इसमें प्रोटॉन की संख्या एक है, तो आप ज्ञात कर सकते हो इस परमाणु में न्यूट्रॉन की संख्या कितनी होगी। इस एक को हटाकर यहाँ पर लिखते हैं तो एक माइनस एक जीरो हो जाता है, मतलब इस प्रोटियम में न्यूट्रॉन की संख्या जीरो होती है। इसी प्रकार आप वन एस टू में ज्ञात कर सकते हो न्यूट्रॉन की संख्या कितनी होती है, तो यहाँ पर परमाणु द्रव्यमान दो है और प्रोटॉन की संख्या यहाँ पर एक है, तो आप न्यूट्रॉन की संख्या ज्ञात कर सकते हो और न्यूट्रॉन की संख्या आपको प्राप्त होगी एक। इसी प्रकार ट्राइटियम में एक प्रोटॉन है और इसका परमाणु भार तीन है, तो इस तीन में से हम प्रोटॉन की संख्या को घटा देते हैं तो हमें प्राप्त होता है न्यूट्रॉन की संख्या जो कि यहाँ पर दो है। मतलब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्याओं का योग उस परमाणु का द्रव्यमान होता है जिसे आप द्रव्यमान संख्या कह सकते हो, आप इसे परमाणु भार मान सकते हो। इस प्रकृति में, इस नेचर में सबसे अधिक मात्रा में प्रोटियम परमाणु पाए जाते हैं और ड्यूटेरियम और ट्राइटियम इस प्रकृति में बहुत कम मात्रा में पाए जाते हैं। जिस जल का सेवन हम करते हैं उस जल में जो हाइड्रोजन हम लिखते हैं वह हाइड्रोजन प्रोटियम होता है, परंतु यदि इस प्रोटियम के स्थान पर इस हाइड्रोजन परंतु यदि इस हाइड्रोजन के स्थान पर हम ड्यूटीरियम लेते हैं तो ड्यूटीरियम को डी से भी दर्शाया जाता है, इसे भारी हाइड्रोजन भी कहा जाता है, तो हमें सूत्र सूत्र प्राप्त होगा डी टू ओ और इसे कहा जाता है भारी जल, और यह जल की तरह ही होता है, बस इसे कहा जाता है भारी जल क्योंकि यहाँ पर हाइड्रोजन का परमाणु द्रव्यमान दो है तो यह इसकी तुलना में भारी हाइड्रोजन है। ट्राइटियम रेडियो एक्टिव परमाणु है। रेडियो एक्टिव परमाणु ऐसे परमाणु होते हैं जिन, जिनसे स्वतः अल्फा, बीटा, गामा भिन्न भिन्न प्रकार के विकिरण निकलते रहते हैं और इनका धीरे धीरे क्षय होता रहता है, मतलब ये धीरे धीरे नष्ट होते रहते हैं, तो ये अस्थायी होते हैं। आधुनिक आवर्त सारणी में तत्वों को उनके परमाणु क्रमांक के बढ़ते क्रम में जमाया जाता है और यहाँ पर हाइड्रोजन के इन तीनों समस्थानिकों के परमाणु क्रमांक समान है, तो आवर्त सारणी में इन तीनों को एक ही स्थान पर रखा जाता है, इसीलिए इन तत्वों को समस्थानिक कहा जाता है। इसी प्रकार कार्बन के तीन समस्थानिक होते हैं और इन्हें आप कार्बन बारह, कार्बन तेरह या कार्ब इसे कह सकते हो आप कार्बन चौदह। क्लोरीन के दो मुख्य समस्थानिक है, क्लोरीन पैंतीस और क्लोरीन सैंतीस। इसी प्रकार नाइट्रोजन के दो मुख्य समस्थानिक होते हैं, चौदह और पंद्रह। और भी समस्थानिक होते हैं तेरह, सोलह, सत्रह, परंतु इन ये समस्थानिक अस्थायी होते हैं और केवल चौदह और पंद्रह नाइट्रोजन के ये दो समस्थानिक स्थायी होते हैं। तो इन सभी में आप देख सकते हो परमाणु क्रमांक समान है, परंतु परमाणु द्रव्यमान भिन्न भिन्न है और ये तीनों एक ही तत्व के परमाणु हैं। तो एक ही तत्व के ऐसे परमाणु जिनके परमाणु क्रमांक समान होते हैं, परंतु परमाणु द्रव्यमान या परमाणु भार भिन्न भिन्न होते हैं, उन्हें कहा जाता है समस्थानिक। और आवर्त सारणी में इन्हें एक ही स्थान पर रखा जाता है। चलिए कुछ महत्वपूर्ण समस्थानिक देखते हैं और इनके उपयोग क्या है। आयोडीन 131, इस समस्थानिक का उपयोग घेंघा रोग के उपचार में किया जाता है। घेंघा को गलगंड रोग भी कहा जाता है। इस रोग में क्या होता है, हमारी जो गर्दन है उस गर्दन में एक ग्रंथि पाई जाती है जिसे थायराइड ग्रंथि कहा जाता है। इस ग्रंथि से एक हार्मोन निकलता है जिसे थायरोक्सिन हार्मोन कहा जाता है और यह हार्मोन आयोडीन प्लस प्रोटीन से बनता है।
यदि हमारे भोजन में आयोडीन तत्व की कमी हो तो इस हार्मोन का निर्माण नहीं हो पाता। इस कारण इस थायराइड ग्रंथि में सूजन आ जाती है। सूजन से यह ग्रंथि फूल जाती है और इसके फूलने से गला बड़ा हो जाता है, बाहर निकल आता है। इसी को घेंघा कहा जाता है और इस रोग के उपचार के लिए आयोडीन युक्त नमक का सेवन करना चाहिए। और इसके अलावा यदि यह रोग बहुत अधिक बढ़ चुका है तो आयोडीन 131 के द्वारा इस रोग की जांच की जाती है और इसका उपचार किया जाता है। कोबाल्ट का समस्थानिक है 60 और इसका उपयोग कैंसर के उपचार में किया जाता है। कैंसर में क्या होता है, हमारे शरीर में कोशिकाएं होती है और ये कोशिकाएं विभाजन करती है। जब हमारे शरीर में कहीं चोट लग जाती है, घाव हो जाता है, तो वहाँ पर कोशिकाएं क्षतिग्रस्त हो जाती है, नष्ट हो जाती है। तो जो आसपास की कोशिकाएं होती है, ये कोशिकाएं विभाजन करके दो कोशिकाएं बनाती है, दो से चार कोशिकाएं बनाती है। इस प्रकार बनने वाली नई कोशिकाएं उस घाव को भर देती और घाव भरने के बाद कोशिका विभाजन रुक जाता है। परंतु यदि किसी कोशिका में कैंसर है तो वह कैंसर की कोशिका नॉन स्टॉप मतलब लगातार विभाजन करती रहती है। इसे आप कह सकते हो कोशिका बावली हो गई, कोशिका पागल हो गई, वह अनियंत्रित अनकंट्रोल्ड लगातार विभाजन करती रहती है। उस विभाजन की हमें आवश्यकता नहीं होती, फिर भी कोशिका लगातार विभाजन करती रहती है। तो ये कोशिकाएं एक जगह भी इकट्ठी हो जाती है क्योंकि इनकी संख्या बढ़ती रहती है, तो उस स्थान पर कोशिकाओं का एक गुच्छा बन जाता है जिसे कैंसर का ट्यूमर कहा जाता है। और जब इस रोग की प्रारंभिक अवस्था में ऐसे एक या दो ट्यूमर बनते हैं तो उन ट्यूमर पर कोबाल्ट 60 का उपयोग करते हैं। कोबाल्ट 60 जो है इससे शक्तिशाली गामा विकिरण निकलते हैं और ये गामा विकिरण इन कैंसर कोशिकाओं से, इस ट्यूमर से टकराकर इन सभी कोशिकाओं को जलाकर समाप्त कर देते हैं। तो कोबाल्ट 60 एक रेडियो एक्टिव समस्थानिक है और रेडियो एक्टिव पदार्थों से विकिरण निकलते हैं। इससे शक्तिशाली गामा विकिरण निकलते हैं और इन विकिरण की ऊर्जा बहुत अधिक होती है। ये विकिरण कोशिकाओं से टकराकर उन्हें जला सकते हैं। सोडियम चौबीस का उपयोग शरीर में ब्लड सर्कुलेशन मतलब रक्त के बहाव की जांच में किया जाता है। इसी प्रकार फास्फोरस बत्तीस का उपयोग ल्यूकेमिया में किया जाता है। ल्यूकेमिया एक प्रकार का ब्लड कैंसर है। कार्बन चौदह का उपयोग कार्बन डेटिंग में किया जाता है। अब यह कार्बन डेटिंग क्या होती है तो थोड़ा इसके बारे में जान लेते हैं। जीवाश्म तो आप जानते ही हो, जो जीवाश्म होते हैं उन जीवाश्म की आयु ज्ञात करने में इसका उपयोग होता है, या रेडियो एक्टिव समस्थानिक। इसके अलावा पौधों की पत्तियों में प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है, उस क्रिया के अध्ययन में भी इसका उपयोग किया जाता है। यूरेनियम 235 का उपयोग परमाणु भट्टी में किया जाता है, जिसे नाभिकीय रिएक्टर भी कहा जाता है, और इस भट्टी में इसका उपयोग ईंधन के रूप में किया जाता है। एच टू ड्यूटीरियम है और इसे भारी हाइड्रोजन कहा जाता है, और एच टू ओ में इस हाइड्रोजन को हटाकर वहाँ पर इस ड्यूटेरियम को स्थापित करके डी टू ओ का निर्माण किया जाता है, जिसे कहा जाता है ड्यूटेरियम ऑक्साइड, और इसे भारी जल भी कहा जाता है। और भारी जल का उपयोग भी परमाणु भट्टी में न्यूट्रॉन मंदक के रूप में किया जाता है। न्यूट्रॉन मंदक का मतलब है यूरेनियम 235 पर धीमी गति वाले न्यूट्रॉन की बौछार करते हैं, जिससे इस यूरेनियम के भारी नाभिक का विखंडन हो जाता है और बहुत अधिक मात्रा में ऊर्जा निकलती है। तो इस यूरेनियम पर जब धीमी गति वाले न्यूट्रॉन की बौछार करते हैं तो न्यूट्रॉन की गति को धीमा करने का काम करता है भारी जल। अब हम समझते हैं कि समभारिक तत्व क्या होते हैं। इनके नाम से पता चलता है समभार, मतलब ये ऐसे तत्व हैं जिनके परमाणु भार समान होते हैं, परंतु इनके परमाणु क्रमांक भिन्न होते हैं। आर्गन, पोटेशियम, कैल्शियम तीनों के परमाणु क्रमांक भिन्न हैं, परंतु इनके परमाणु भार समान है। तो भार समान होने के कारण इन्हें कहा जाता है समभारिक तत्व। इसी प्रकार सेलेनियम और जर्मेनियम समभारिक तत्व हैं, इनके परमाणु भार समान हैं, परंतु परमाणु क्रमांक भिन्न हैं।
चलिए अब हम समझते हैं समन्यूट्रॉनिक तत्व क्या होते हैं। यहाँ भी नाम से पता चलता है समन्यूट्रॉनिक, सम का मतलब है समान, न्यूट्रॉनिक का मतलब है न्यूट्रॉन। तो ऐसे तत्व जिनमें केवल न्यूट्रॉन की संख्या समान होती है, बाकी संख्याएं भिन्न होती है, उन तत्वों को कहा जाता है समन्यूट्रॉनिक तत्व। यहाँ पर बोरॉन, कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन है, तो चेक करके देखते हैं कि ये तत्व समन्यूट्रॉनिक है या नहीं है। बोरॉन का परमाणु क्रमांक पाँच है और परमाणु क्रमांक प्रोटॉन की संख्या को कहा जाता है, तो बोरॉन में पाँच प्रोटॉन होते हैं, कार्बन में छः प्रोटॉन होते हैं, नाइट्रोजन में सात प्रोटॉन होते हैं और ऑक्सीजन में आठ प्रोटॉन होते हैं। चलिए इनमें न्यूट्रॉन की संख्या का पता करते हैं। तो अभी अभी बताया था परमाणु भार equal to proton plus neutron की संख्या। तो यहाँ पर बोरॉन में पाँच प्रोटॉन है और इसका परमाणु भार ऊपर लिखा हुआ है बारह, तो हम ज्ञात कर सकते हैं न्यूट्रॉन की संख्या। तो न्यूट्रॉन की संख्या हमें प्राप्त होगी बारह माइनस पाँच इक्वल टू सात। तो बोरॉन में न्यूट्रॉन की संख्या होती है सात और यह उदासीन परमाणु है। उदासीन परमाणु में प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की संख्याएं समान होती है, तो प्रोटॉन पाँच है तो इलेक्ट्रॉन की संख्या भी पाँच होगी। अब हम चेक करते हैं कि इस कार्बन में न्यूट्रॉन की संख्या कितनी है, तो इसमें प्रोटॉन की संख्या छः और इस संख्या को हम इस तेरह में से घटा देते हैं तो हमें पता चलता है कि इसमें सात न्यूट्रॉन है, बाकी इलेक्ट्रॉन की संख्या तो छः ही होगी। इसी प्रकार नाइट्रोजन में प्रोटॉन की संख्या सात है और इस सात को अगर हम पंद्रह में से घटा देते हैं तो हमें न्यूट्रॉन की संख्या आठ प्राप्त होती है। इसी प्रकार ऑक्सीजन में प्रोटॉन की संख्या आठ है और इसे सोलह में से घटाते हैं तो हमें न्यूट्रॉन की संख्या आठ प्राप्त होती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो बोरॉन और कार्बन इन दोनों तत्वों में न्यूट्रॉन की संख्या समान है, तो इन्हें हम बोलेंगे समन्यूट्रॉनिक तत्व। परंतु नाइट्रोजन और ऑक्सीजन को इन तत्वों के साथ हम समन्यूट्रॉनिक नहीं कह सकते। हाँ, इन्हें आपस में समन्यूट्रॉनिक कह सकते हैं क्योंकि इन दोनों तत्वों में न्यूट्रॉन की संख्या समान है, तो ये दोनों आपस में समन्यूट्रॉनिक है। इसी प्रकार ये दोनों आपस में समन्यूट्रॉनिक है।